हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sanjay technical at the rate twenty one में। आज की इस वीडियो में हम फिटर ट्रेड के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का डिस्कशन करने वाले हैं। तो आज की यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम पुनः जिस प्रकार से एग्ज़ाम का पैटर्न होता है, कुछ उसी प्रकार के पैटर्न को फॉलो करते हुए आज की इस वीडियो को हम डिस्कस करेंगे। तो आज की यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, वेल्डिंग और कास्टिंग के बाद अतिरिक्त मेटल को हटाने के लिए किस चीज़ल का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा, वेल्डिंग और कास्टिंग के बाद जो अतिरिक्त आपका जो एक्स्ट्रा जो मटेरियल बच जाता है मेटल के जॉब के ऊपर, तो उसको हम हटाने के लिए फ्लैट चीजल का प्रयोग करते हैं। तो इसमें फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का आंसर हो गया आपका फ्लैट चीजल। ठीक है, चीजल की बात करें तो ये एक प्रकार का सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है, ये आप याद रखिएगा। इसके साथ ही इसके क्रॉस सेक्शन से क्वेश्चन पूछता है कि इसका आकार कैसा होता है, तो याद रखिएगा यह हेक्सागोनल या ऑक्टागोनल यानी कि षष्ठभुजाकार या अष्टभुजाकार का जो है आपका चीजल होता है। ठीक है, और चीजल जो होता है आपका हाई कार्बन स्टील से बनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। और चीजल के पॉइंट को जो है हार्ड और टेम्पर किया जाता है, जबकि इसका जो हेड होता है इसे हार्ड और टेम्पर नहीं करते हैं। ठीक है, और चीजल का हेड जो होता है मशरूम हेड, जो एक क्वेश्चन पूछता है आपसे कि चीजल के मशरूम हेड को प्रयोग करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, तो याद रखिएगा कि चीजल का जो मशरूम हेड हो जाए, ठीक है, तो उसे हमें नहीं प्रयोग करना चाहिए। और मशरूम हेड क्यों होता है, जब चीजल के ऊपर लगातार हैमरिंग करते हैं तो उसका जो हैमर जो होता है, जो हेड होता है वो फैल जाता है, जिसे हम मशरूम हेड कहते हैं। ठीक है, और मशरूम हेड वाले चीजल का प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। और मशरूम हेड को चीजल को और सही करने के लिए हम उस उसके हेड को हम क्या कहते हैं, ग्राइंडिंग करते हैं। ठीक है, ग्राइंडिंग करने के बाद फिर उसको हम प्रयोग कर सकते हैं। तो इतने सारे पॉइंट आपको चीजल से याद रखना है। इसके साथ ही कुछ और भी क्वेश्चन है जो आपके से चीजल से संबंधित पूछ सकता है एग्जाम में। जैसे कि आपसे पूछते कि चेन ड्रिलिंग के बाद किस चीजल का प्रयोग करते हैं, तो याद रखिएगा चेन ड्रिलिंग के बाद जो है वेब चीजल का प्रयोग करते हैं। ठीक है, वैसे ही ऑयल ग्रूव बनाने के लिए हम जो है क्रॉस कट चीजल का प्रयोग करते हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसको याद रखिएगा। ऑयल ग्रूव बनाने के लिए हम क्रॉस कट चीजल का प्रयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। सेकंड नंबर क्वेश्चन है, क्योंकि अगर एक ही क्वेश्चन का ज़्यादा डिटेल हम करेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो जिससे आपको प्रॉब्लम होगा। तो हम, मैं नहीं चाहता कि वीडियो काफ़ी लंबी हो, मैं चाहता हूँ कि आप लोग कम से कम समय में जो है अधिक से अधिक क्वेश्चन का जो है आप लोगों को रिवीजन कराया जाए। और मैं जैसा कि आप लोग नोटिस भी करते होंगे, मैं एक भी सेकेंड आपका फालतू नहीं लेता। ठीक है, मैं बस कोशिश करता हूँ कि अधिक से अधिक जो है क्वेश्चन का कम से कम समय में आपको रिवीजन कराया जाए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सेल्फ होल्डिंग टेपर का अंतःकोण कितना होता है? तो याद रखिएगा सेल्फ होल्डिंग टेपर का जो अंतःकोण होता है वो two degree fifty one minute और फिफ्टी वन सेकेंड होता है। तो इसका सेकंड का ऑप्शन हो गया आपका, ये आंसर हो गया।
Two degree fifty one minute fifty one second self holding taper का ये कोण होता है, ठीक है। टेपर की बात करें तो टेपर का प्रयोग किया जाता है असेंबली में आसान अलाइनमेंट और डिसअलाइनमेंट के लिए, आसान इंगेजमेंट और डिस इंगेजमेंट के लिए, ठीक है। टेपर की बात करें तो मैं आपको कल बता चुका हूँ कि टेपर जो होते हैं आपके मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, सेल्फ होल्डिंग टेपर और self raising taper. Self holding taper में आपके भी दो प्रकार के टेपर होते हैं, एक मीट्रिक टेपर, एक मोस्ट टेपर। तो ये सारी बातें आपको याद रखनी है। और जब जो सबसे अधिक प्रयोग किए जाने वाला टेपर है आपका मोस्ट टेपर है, ये भी आप याद रखिएगा। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन ही है आपका थर्ड नंबर का कि उद्योगों में सबसे अधिक सामान्य रूप से प्रयोग किए जाने वाला टेपर कौन सा है। तो याद रखिएगा सबसे अधिक जो है हम इंडस्ट्रीज़ में मोस्ट टेपर का प्रयोग करते हैं। और मोस्ट टेपर जो है आपके आठ नंबरों में पाया जाता है, एम टी से लेकर वन से लेकर के, सॉरी एम टी वो जीरो वन से लेकर के आपका एम टी ये सिक्स तक पाया जाता है। और ड्रिलिंग के लिए जो है एम टी वन से लेकर के एम टी फाइव तक के मोस्ट टेपर प्रयोग किए जाते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इन सारे क्वेश्चंस को आप याद रखिएगा, ठीक है। टेपर आपसे पूछे मोस्ट टेपर कितने नंबरों में पाए जाते हैं, तो याद रखिएगा आठ नंबरों में पाए जाते हैं, ठीक है। और ड्रिलिंग के लिए कितने प्रयोग किए जाते हैं, तो एम टी वन से लेकर एम टी फाइव तक के मोस्ट टेपर ड्रिलिंग के कार्यों के लिए प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है। और एक क्वेश्चन आपसे कल हम आपको बताए थे, तो पता नहीं आपको याद है कि नहीं, मैं आपको कल बताया था कि जो मीट्रिक टेपर होता है उसका अनुपात होता है वन इस टू ट्वेंटी, तो इसको भी आप याद रखिएगा। मीट्रिक टेपर का जो अनुपात होता है वन इस टू ट्वेंटी होता है। ये काफ़ी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पिन टेपर, मीट्रिक टेपर, इनके रेशियो से पूछता है, तो ये आपका मीट्रिक टेपर का अनुपात है और पिन टेपर का अनुपात होता है वन इस टू फिफ्टी होता है। तो ये सारे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, इन सारे क्वेश्चन को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, और नर्लिंग पैटर्न कितने प्रकार के होते हैं। तो याद रखिएगा नर्लिंग क्या है, तो जॉब के एक प्रकार, एक क्वेश्चन सबसे पहले आपसे ये पूछता है कि नर्लिंग किस प्रकार की प्रक्रिया है। तो याद रखिएगा नर्लिंग जो है आपकी फॉर्मिंग प्रक्रिया है, ठीक है। इससे हमें किसी प्रकार के मेटल रिमूवल नहीं होता है, यानी कि मेटल की कटिंग नहीं करते हैं। ये एक प्रकार की फॉर्मिंग क्रिया है, ठीक है। और जिस प्रकार का पैटर्न होता है मैं आपका नर्ल नर्लिंग का पैटर्न, उसी प्रकार का पैटर्न जो है आपके जॉब पे जो है उभर के आता है, उसी प्रकार का जो है पैटर्न आपके जॉब के बनता है। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपका यही बन गया कि नर्लिंग किस प्रकार की क्रिया है, तो याद रखिएगा ये प्रकार की फार्मिंग प्रक्रिया है, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, इसलिए इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। नर्लिंग पैटर्न की बात करें तो आपके पांच प्रकार के होते हैं, कौन कौन से मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपका एक स्ट्रेट हो गया नर्लिंग, ठीक है, उसके बाद हो गया cross cut, sorry straight knurling हो गया, ठीक है, क्रॉस कट नर्लिंग हो गया, ठीक है, कनकेव हो गया, कन्वेक्स हो गया, ठीक है, और एक होता है डायमंड। ये आपके पांच आपके नर्लिंग के पैटर्न होते हैं, straight knurling, cross cut knurling, concave, convex और डायमंड। ये नर्लिंग के पांच पैटर्न होते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इन सारे पॉइंट्स को याद रखिएगा, ठीक है। नर्लिंग क्यों की जाती है जॉब के ऊपर, तो जिसे नर्लिंग की से जो क्या होता है कि जॉब के डायमीटर थोड़ा सा बढ़ जाता है, ठीक है, ज़्यादा नहीं बढ़ता, बट थोड़ा सा बढ़ जाता है, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये होती है कि आपका जो जॉब है उसकी अपीयरेंस जो होती है, मतलब उसकी जो देखने की जो देखने की जो क्या होती है क्वालिटी है वो अच्छी बढ़ जाती है। इससे नर्लिंग के माध्यम से क्या होता है तो ग्रिपिंग पावर बढ़ जाती है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो नर्लिंग से ये नर्लिंग का ये सब फ़ायदा है, उसकी आप उसका थोड़ा सा डायमीटर बढ़ाया जा सकता है, ठीक है, जॉब का नर्लिंग करने के बाद। और जॉब आपको अच्छा दिखाई देगा, हम जैसे कि आपको बता चुके गुड अपीयरेंस के लिए, ठीक है। और इसकी ग्रिपिंग पावर जो है बढ़ जाती है। कोई अगर कोई जॉब बहुत ही स्मूथ है तो उसके ऊपर आप नर्लिंग कर देंगे तो उसको हम आसानी से पकड़ सकते हैं, उसकी ग्रिपिंग पावर बढ़ जाती है। तो ये सारे नर्लिंग के बेनिफिट्स हैं, तो आप इन सारे पॉइंट्स को आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फाइव नंबर का, नर्लिंग की अपेक्षा टर्निंग की अपेक्षा नर्लिंग में स्पिंडल स्पीड कितनी रखी जाती है? तो याद रखिएगा जो टर्निंग की स्पीड है वह वह आप काफ़ी अधिक होती है इन कंपेयर टू नर्लिंग, यानी कि नर्लिंग की अगर स्पीड आपकी थर्टी है, ठीक है, तो थर्टी का वन बाई थर्ड हम कर लेंगे किसमें आपका नर्लिंग में, तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा टेन, यानी कि अगर थर्टी आर पी एम पे अगर आपकी हो रही है टर्निंग, ठीक है, याद रखिएगा एक सेकेंड आप बता दो, थर्टी आर पी एम पे अगर आपकी हो रही है क्या चीज़ टर्निंग, तो जो आपकी टेन आर पी एम पे क्या होगी आपकी जो है टेन आर पी एम पे आपकी होगी नर्लिंग होगी, ठीक है। ये आप भी आप सॉरी ये क्या होता है नर्लिंग का, ये भी आप याद रखिएगा। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इससे इस प्रकार से एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा, ठीक है। टर्निंग क्या होता है, तो टर्निंग का मतलब होता है घुमाना। जॉब के जब हम जब हम लेथ मशीन के ऊपर जॉब को घुमाते हैं उसके स्पिंडल के हिसाब मदद से, तो उसी को हम क्या कहते हैं टर्निंग कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सिक्स नंबर का कह रहा है कि सॉलिड फोर्जिंग टूल को किस धातु से बनाया जाता है? तो याद रखिएगा जो सॉलिड फोर्जिंग टूल होते हैं उन्हें हाई स्पीड स्टील से बनाया जाता है, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है काफ़ी क्वेश्चन, इसको याद रखेंगे। इसके साथ ही जो अधिकतर कटिंग टूल है वो भी आपके हाई स्पीड स्टील से ही बनाए जाते हैं। हाई स्पीड स्टील के कंपोजिशन की बात करें तो इसमें टंगस्टन, क्रोमियम और वेनेडियम पाया जाता है। मैं आपको पुनः बता देता हूँ ताकि आपका क्वेश्चन कभी भी गलत ना हो। टंगस्टन, क्रोमियम और वेनेडियम, जिसमें टंगस्टन की मात्रा अठारह परसेंट, क्रोमियम की मात्रा चार परसेंट और वेनेडियम जो होता है आपका एक परसेंट, इनका ये रेशियो होता है। ये आपका किसका रेशियो है, तो हाई स्पीड स्टील का, एच एस का, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। तो इसका कंपोजिशन सब कभी क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछ सकता है कि एच एस का कंपोजिशन क्या होता है, तो याद रखिएगा टंगस्टन, क्रोमियम और वेनेडियम, ठीक है, जिसमें टंगस्टन की मात्रा अठारह परसेंट, क्रोमियम की मात्रा चार परसेंट और वेनेडियम जो होता है आपका एक परसेंट होता है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अधिकतर जो कटिंग टूल्स है आपके हाई स्पीड स्टील के ही बनाए जाते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सेवन नंबर, वर्नियर कैलिपर किस धातु के बनाए जाते हैं? तो याद रखिएगा वर्नियर जो कैलिपर होते हैं आपके क्रोम वेनेडियम स्टील के बनाए जाते हैं, ठीक है। तो काफ़ी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। वर्नियर कैलिपर की बात करें तो यह एक प्रकार का सूक्ष्म मापी यंत्र है, ठीक है। इसके लिस्ट काउंट की क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है, तो याद रखिएगा वर्नियर कैलिपर का जो लिस्ट काउंट होता है zero point zero two millimetre होता है, ठीक है।
मीट्रिक में ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछ सकता है कि वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट कितना है, तो zero point zero two millimetre होता है, ये भी आपको याद रखना है। और इसके वर्किंग प्रिंसिपल से संबंधित क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछता है, अगर थोड़ा सा लेवल अप करके पूछे तो, तो पूछ सकता है कि वर्नियर कैलिपर का जो कार्य करने के सिद्धांत है वो कैसे कार्य करता है। तो यह याद रखिएगा, यह दो स्कूलों, दो स्केलों के, ठीक है, अंतर के सिद्धांत पे कार्य करता है। वर्नियर कैलिपर दो स्केलों के अंतर के सिद्धांत पे कार्य करता है। तो यह यानी कि difference of two D scale, अब डिफरेंस ऑफ स्केल के आप इसको याद सकते, याद रखिएगा कि डिफरेंस ऑफ स्केल के माध्यम से यह क्या करता है, कार्य करता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे एग्जाम पूछ सकता है कि दो जो स्केल होते हैं उनके डिफरेंस के सिद्धांत पर यह आपका वर्नियर कैलिपर काम करता है। वर्नियर कैलिपर के द्वारा आउटसाइड डायमीटर को, इनसाइड डायमीटर को, इसके साथ ही ब्लाइंड होल की गहराई को मापने के लिए हम वर्नियर कैलिपर का प्रयोग करते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। वर्नियर कैलिपर के बारे में और सब थोड़ा डीपली जानकारी लेंगे तो वर्नियर कैलिपर का जो आविष्कार है पैरी वर्नियर ने किया था। तो ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम में अगर पूछे तो आप इसको याद रखिएगा कि पैरी, ठीक है, पैरी वर्नियर ने, पैरी वर्नियर ने जो है वर्नियर कैलिपर का आविष्कार किया था। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम हो सकता है पूछ ले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एट नंबर का, हाई स्पीड पर घूमने वाले जॉब को किस सेंटर द्वारा पकड़ा जाता है? तो याद रखिएगा, अगर किसी जॉब को अधिक स्पीड पर घुमानी हो तो उसके लिए हम रेवोल्यूशन रिवॉल्विंग सेंटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। रिवॉल्विंग सेंटर क्या है? तो यह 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 एक प्रकार का लेथ एसेसरीज है जिसका प्रयोग करते हैं हम लेथ पर विभिन्न प्रकार के जो है टूल्स को पकड़ने के लिए। लेथ एसेसरीज क्या होते हैं? तो ये एक प्रकार का लेथ के उपसाधक होते हैं जिनके माध्यम से लेथ पर विभिन्न प्रकार के ऑपरेशन करने के लिए हम इनका प्रयोग करते हैं, इनकी मदद लेते हैं। तो याद रखिएगा, हाई स्पीड पर अगर किसी टूल को घुमाना हो तो उसके लिए हम रिवॉल्विंग सेंटर का प्रयोग करते हैं। तो आपका रिवॉल्विंग सेंटर इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नाइन नंबर का, जॉब के शार्प एज को समाप्त करने के लिए कौन सा ऑपरेशन करते हैं? तो याद रखिएगा, जैसे कि हम लेथ वर्क सॉरी वर्कशॉप में आ, किसी मेटल की कटिंग करते हैं, वो चाहे हेक्सा मशीन से हो, चाहे ग्राइंडर से हो, चाहे आपका आप क्या कहते हैं उसको लेथ मशीन पे कटिंग करें, ठीक है, जॉब को, तो उसके जो कुछ एज होते हैं आपके शार्प रह जाते हैं। तो शार्प एज से थोड़ा सा अगर उसमें हाथ हाथ अगर आप हाथ रखेंगे तो उसमें आपका जो है जो उसमें बर जो निकला जाता है उससे वो आपको आपके हाथ को जो है मतलब चोट पहुंचा सकता है, उससे आपका हाथ कट सकता है। तो इस वजह से हमें क्या होता है, क्या होता है कि उसके जो बर, बर होते हैं उनको आप जो है समाप्त करना जरूरी होता है। तो वही उसी को हम क्या करते हैं, शार्प एज यहाँ पे कहा गया है, करें कि जॉब के शार्प एज को समाप्त करने के लिए कौन सा ऑपरेशन किया जाता है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, चैम्फरिंग कर देते हैं ताकि जो है आपका बर उसका जॉब का जो है समाप्त हो जाए, ठीक है, ताकि एक्सीडेंट्स को भी रोका जा सके। तो ये भी याद रखिएगा, जॉब के जॉब के शार्प एज को समाप्त करने के लिए कौन सा ऑपरेशन करते हैं, तो हम चैम्फरिंग ऑपरेशन करते हैं, ठीक है। चैम्फरिंग ऑपरेशन आपका दो प्रकार से किया जा सकता है, थर्टी डिग्री पे करें या फोर्टी फाइव डिग्री पे करें, ठीक है। मैक्सिमम जो है आपका फोर्टी फाइव डिग्री पे होता है, ये भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आगे। टेन नंबर क्वेश्चन आपका, कार्बाइड के प्रमुख एलॉइंग तत्व कौन कौन से हैं? तो याद रखिएगा, तो कार्बाइड के जो मुख्य एलॉइंग तत्व है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। एग्जाम में हो सकता है आपसे इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछ ले। तो याद रखिएगा, कार्बाइड का जो है जो मुख्य एलोइंग तत्व है वो आपका कार्बन और टंगस्टन है, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। और टंगस्टन की बात करें तो ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है इससे संबंधित। सबसे अधिक जो गलनांक होता है वो टंगस्टन का ही होता है, लगभग तैंतीस सौ अस्सी के डिग्री सेल्सियस के बराबर इसका जो है गलनांक होता है, ठीक है। और यह जो है आपका जो बल्ब का फिलामेंट होता है वो भी आपका टंगस्टन का ही बनाया जाता है। तो ये भी याद रखिएगा, क्वेश्चन आपसे पूछता है एग्जाम में कि बल्ब का फिलामेंट किस धातु से बनाया जाता है, तो याद रखिएगा ये टंगस्टन धातु से बनाया जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। इलेवन नंबर क्वेश्चन आपका, चेतावनी चिन्ह में होता है। तो जो वार्निंग साइन होता है, सबसे पहले हम ये बता देते हैं आपको कि जो वार्निंग साइन होता है इसका आकार कैसा होता है। तो याद रखिएगा जो वार्निंग साइन होता है इसका आकार जो होता है त्रिभुजा, त्रिभुजाकार होता है, ट्रायंगुलर होता है, ठीक है। और इसमें जो इसका जो बैकग्राउंड होता है, इस ये पीले रंग का होता है, ये बैकग्राउंड हो गया आपका पीले रंग का होता है, और जिस पे जो चिन्ह बना रहता है, ठीक है, वह जो है आपका काले रंग का होता है। बैकग्राउंड कलर जो है, कलर बैकग्राउंड पीले रंग का और उस पर काला चिन्ह का जो है इस पर बना रहता है। तो याद रखिएगा चेतावनी चिन्ह का आकार जो होता है त्रिभुजाकार होता है, बैकग्राउंड पीले रंग का और चिन्ह जो होता है इसका काला रहता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, ठीक है। वैसे ही मैंडेटरी की बात करें, जो अनिवार्य चिन्ह होता है इसका बैकग्राउंड पूछता है अगर एग्जाम में, तो याद रखिएगा यह जो है नीले रंग का होता है। कैसे रंग का होता है? नीले रंग का, ठीक है, मैंडेटरी साइन का। तो इस प्रकार के सेफ्टी साइन से संबंधित क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम पूछ सकता है। तो एटलीस्ट आप एक बार उन सारे क्वेश्चन को देख लीजिएगा, सेफ्टी साइन से जो भी क्वेश्चन है, क्योंकि कुछ चैप्टर ऑलरेडी उसने मेंशन कर दिए हैं जहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। या आपने अगर एग्जाम प्रीवियस ईयर में दिया होगा तो उसमें क्या क्या नाम था उसका, सेप्टम नाइन वाला, तो उसमें आपको आइडिया लग गया होगा कि इस प्रकार से कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप लोग तैयार रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ट्वेल्व नंबर का, सेंटर पंच के पॉइंट एंगल का मान कितना होता है? तो याद रखिएगा सेंटर पंच के पॉइंट एंगल का मान जो होता है ये नाइन्टी डिग्री होता है। और सेंटर पंच की बात करें तो इसका प्रयोग इसका इसके जो है इस इसका प्रयोग किया जाता है ड्रिल के पॉइंट को स्थान देने के लिए। हम क्या करते हैं, सेंटर पॉइंट का जो है सेंटर पंच का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में पूछा जाता है कि ड्रिल के पॉइंट को स्थान देने के लिए हम किस पंच का प्रयोग करते हैं। तो सेंटर पंच के माध्यम से पहले पंचिंग की जाती है, तो ड्रिल का बीट उसमें रखा बैठ जाता है, ठीक है, ड्रिलिंग करने से पहले। और पंच की बात करें तो मुख्यतः आपके दो प्रकार के होते हैं, प्रिंक पंच और सेंटर पंच। प्रिंक पंच आपके दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, एक थर्टी डिग्री, ठीक है, और एक सिक्सटी डिग्री, और सेंटर पंच आपका नाइन्टी डिग्री होता है, ठीक है। तो सेंटर पंच का हमने डिस्कस कर लिया। प्रिक पंच की बात करें तो ये आपका थर्टी डिग्री होता है, एक सिक्सटी डिग्री। थर्टी डिग्री होता है डिवाइडर के पॉइंट को स्थान देने के लिए, ठीक है, और जो सिक्सटी डिग्री होती है ये मार्किंग करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इन यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। और जो प्रिक पंच सिक्सटी डिग्री होता है इसको कभी कभी डाट पंच भी कहते हैं, कभी कभी किसी बुक में दिया जाता है आपसे, तो याद रखिएगा प्रिक पंच सिक्सटी डिग्री को ही हम क्या कहते हैं, डॉट पंच भी कहते हैं। चलिए अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। मुझे लगता है कि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसलिए मुझे थोड़ी सी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टी नंबर, माइक्रोमीटर के बैरल को किसके द्वारा समायोजित किया जाता है? तो याद रखिएगा माइक्रोमीटर का जो बैरल होता है उसको एडजस्ट करने के लिए हम सी स्पैनर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो इसमें सी स्पैनर का राइट आंसर हो जाएगा। माइक्रोमीटर की बात करें तो ये आपके नट और बोल्ट के सिद्धांत पर कार्य करते हैं और इसका लिस्ट काउंट होता है zero point zero one millimetre, ठीक है, मीट्रिक में। काफ़ी इस ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है कई बार, तो इसको याद रखिएगा।
और माइक्रोमीटर के द्वारा हम आउटसाइड डायमीटर की माप लेते हैं। कई प्रकार के माइक्रोमीटर मिलते हैं, जैसे कि inside metre micrometer, outside diameter और सॉरी आउटसाइड माइक्रोमीटर। तो ये अलग अलग प्रकार के होते हैं, इनका प्रयोग भी अलग अलग होता है। आउटसाइड डायमीटर की बात करें तो आपके बाहरी जॉब की व्यास को जो है बाहरी जॉब के जॉब के बाहरी डायमीटर को मापने के लिए हम आउटसाइड डायमीटर का प्रयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्टीन नंबर का, मीडियम कार्बन स्टील के स्पार्क को टेस्ट करते समय किस प्रकार की चिंगारी उत्पन्न होती है? तो याद रखिएगा, जैसे कि फोर्जिंग ऑपरेशन करते समय अगर अब क्या होता है कि कभी-कभी हमें जो है टेम्परेचर को मापने का कोई साधन नहीं होता है, ठीक है, लेकिन फिर भी आपको आप कार्य तो करना है वर्कशॉप में, तो हम क्या करेंगे उस समय जो है, सॉरी ये क्वेश्चन हम आपको थोड़ा सा हम वो ठीक है, क्वेश्चन सही है आपका, ठीक है, कह रहा है कि मीडियम कार्बन स्टील के स्पार्क टेस्ट करते समय किस प्रकार की चिंगारी बनती है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कि जैसे कि मेटल होते हैं उनको हम अलग अलग टेस्ट के माध्यम से उनको हम पहचान सकते हैं, ठीक है। जैसे कि आपका किसी मेटल पर हैमरिंग करके, ठीक है, उससे स्क्रैचिंग करके और उसको स्पार्क टेस्ट के माध्यम से हम उसको क्या क्या कर सकते हैं, पहचान कर सकते हैं। और स्पार्क टेस्ट कैसे किया जाता है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो टूल होता है उसको ग्राइंडिंग व्हील पे क्या करते हैं, रगड़ते हैं, और जिससे उससे क्या होती है, चिंगारी निकलती है। तो मीडियम कार्बन स्टील से जो है आपकी पीले रंग की चिंगारी निकलती है। तो इससे अगर कोई ऐसा टूल है, अगर आपको पता नहीं कि कौन सी धातु का है, ठीक है, तो उसको क्या करेंगे, ग्राइंडिंग व्हील के व्हील पे ले जाएंगे और उसको वहाँ पे क्या करेंगे, उसको रगड़ेंगे। तो रगड़ने से क्या होगा, उसमें से स्पार्क निकलेगा, और अगर स्पार्क होगा आपका पीले रंग का निकला निकलता है तो इसका मतलब आपकी जो टूल है वो आपके मीडियम कार्बन स्टील का है, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, fifteen number, fifty number question आपका, कौन सा प्लास्टिक गर्म करने पर हार्ड हो जाता है? तो नॉर्मली आपने देखा होगा कि जो प्लास्टिक होते हैं गर्म करने पे वो सॉफ्ट हो जाते हैं, मुलायम हो जाते हैं, लेकिन एक ऐसा प्लास्टिक है जिसको गर्म करने पर वो हार्ड हो जाता है। तो कौन सा प्लास्टिक है, तो आप इसको याद रखिएगा, यह है आपका थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, ठीक है, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। इसमें आपके अलग अलग प्रकार की इपॉक्सी और और भी अलग अलग इसके प्रकार होते हैं, तो याद रखिएगा, कम से कम ये क्वेश्चन आपको याद होना चाहिए कि कौन सा प्लास्टिक गर्म करने पर हार्ड हो जाता है। तो आप यहाँ से आप याद रखेंगे कि थर्मोसेटिंग प्लास्टिक ऐसा प्लास्टिक है जो गर्म करने पर हार्ड हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सिक्सटीन नंबर, ड्यूरेलुमिन और हिंडोलियम एलॉय में कितने प्रतिशत एल्यूमिनियम होता है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। ड्यूरेलुमिन और हिंडोलियम एलॉय में जो है आपका 95% तक एल्यूमिनियम पाया जाता है, ठीक है। एल्यूमिनियम जो की बात करें तो ये सबसे हल्की धातु कौन सी होती है, तो एल्यूमिनियम होती है, ठीक है। एल्यूमिनियम से क्वेश्चन कई सारे एग्जाम पूछता है, तो एल्यूमिनियम क्या अगर आपसे अयस्क पूछे तो याद रखिएगा जो एल्यूमिनियम का जो अयस्क है वो बॉक्साइट है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि एल्यूमिनियम किस किस धातु के अयस्क से प्राप्त होता है, तो आपका याद रखिएगा बॉक्साइट से प्राप्त होता है, ठीक है। ये काफ़ी क्वेश्चन है, ये फेमस, ये इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सेवेंटीन नंबर, बड़े और भारी कंपोनेंट्स पर ड्रिलिंग करने के लिए किस ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा बड़े और भारी कंपोनेंट्स पर ड्रिलिंग करने के लिए हम रेडियल ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग करते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। इसके साथ ही एक क्वेश्चन आपसे और पूछता है ड्रिलिंग मशीन से संबंधित कि जहाँ पे विद्युत की सुविधा ना हो, ठीक है, वहाँ पे कौन सी ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा जहाँ पे विद्युत की सब सुविधा ना हो वहाँ पे हम रैचेट ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग करते हैं। तो सेवेंटीन नंबर का क्वेश्चन आपका है रेडियल ड्रिलिंग मशीन भारी और बड़े और भारी कंपोनेंट्स पर प्रयोग करने के लिए जो है ड्रिलिंग करने के लिए रेडियल ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग करते हैं। और जहाँ पे विद्युत की सुविधा ना हो वहाँ पे हम जो है रेचेट ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और जो आपके हैंड ड्रिलिंग मशीन होती है, ठीक है, उसमें आपका बेवल गियर दिया जाता है, ये भी याद रखिएगा। और ड्रिलिंग मशीन की बात करें तो यह आपका प्रयोग प्रयोग किए जाते हैं किसी भी जॉब के अंदर गोल सुराख करने के लिए, ठीक है। और यह एक प्रकार का मल्टी पॉइंट कटिंग टूल है, ये भी आप याद रखेंगे। इसके पॉइंट एंगल की बात करें तो 118 डिग्री होता है, लेकिन ये आपके मेटल के हिसाब से या चेंज भी होता है, तो नॉर्मली आप याद रखिए पॉइंट एंगल का मान 118 डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 18 नंबर, वर्कशॉप की गैंगवे का रंग कैसा होता है? तो हमें क्या करना चाहिए, जब भी आप वर्कशॉप में एंट्री करें तो वर्कशॉप में गैंगवे बने रहते हैं, यानी कि वो आपका मार्ग होता है चलने का, उसी पे आपको अलाउ है चलने के लिए। अगर आप इधर उधर भगे, भग, भग, जैसे कि वर्कशॉप में भगेंगे तो हो सकता है कि आपको कहीं पे कोई पार्ट्स रखा हुआ, कहीं पे कोई टूल रखा हुआ, तो आपको चोट लग जाए, आपका मतलब किसी प्रकार कोई एक्सीडेंट हो जाए। इसलिए वर्कशॉप में क्या है, एक लोगों को चलने के लिए जो वर्कर हैं उन सभी को, एम्प्लॉय हैं उन सबको चलने के लिए क्या होता है, वर्कशॉप में एक गैंगवे बनाया जाता है, ठीक है। वो आपके हरे रंग का होता है, ठीक है। हरे रंग ऐसा ही आपको पता है कि हरे रंग जो है आपका जो है आपका क्या होता है, ये आपका सुरक्षा का चिन्ह होता है। मतलब सुरक्षा का मतलब कि ये अलाउ करता है चीज़ों को, जैसे कि ट्रैफिक में हम क्या करते हैं, हरा बत्ती जल जाता है तो हम क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। ऐसे इस उसका मतलब वही है कि आप इस पे अलाउ है, इस मार्ग पे आप जा सकते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, गैंगवे कहते हैं। तो वर्कशॉप में गैंगवे का जो रंग होता है वो आपका हरा रंग का बनाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। और ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है घुमा के कि वर्कशॉप में हमें कहाँ पे चलना चाहिए, तो वो गैंगवे पे फॉलो करना चाहिए, गैंगवे को जो है गैंगवे के माध्यम से चलना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 19 नंबर का, और नाइन क्वेश्चन है आपका, वर्कशॉप में धुआँ होने की उपस्थिति में फायर अलार्म सिस्टम को सिग्नल कौन देता है? तो याद रखिएगा, वर्कशॉप में अगर किसी प्रकार की कोई एक्सीडेंट होता है, कोई आग लगती है, तो आग लगने से क्या होगा, धुआँ उत्पन्न होगा, और धुआं धुआँ को डिटेक्ट करने का कार्य कौन करता है, स्मोक डिटेक्टर करता है, ठीक है। यह करता क्या है, जहाँ पे कभी आग लगती है तो वहाँ से जो धुआँ निकलता है उसको डिटेक्ट करके जो है आपको क्या कहते हैं उसको, जो अलार्म होता है उसको आपको वो सिग्नल दे देता है, ठीक है, और, और अलार्म को बजा देता है। अलार्म जो है इससे आपका अलार्म की बत्ती भी जलने लगती है और उसमें विजुअल और ऑडिबल, ठीक है, दोनों प्रकार के अलार्म का सिग्नल बनने बजने लगता है। तो याद रखिए, वर्कशॉप में धुआँ के होने की उपस्थिति में फायर अलार्म सिस्टम को सिग्नल कौन देता है, तो स्मोक डिटेक्टर देता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ट्वेंटी नंबर का, तारों में लूप के लूप के आकार बनाने के लिए किस प्लायर का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा, तारों में लूप के आकार को बनाने के लिए या लूप बनाने के लिए हम राउंड नोज प्लायर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। आप इसके इसकी बात करें क्या कहते हैं प्लायर की, तो आपके कास्ट स्टील के बनाए जाते हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि प्लायर किस धातु के बनाए जाते हैं, तो आपके कास्ट स्टील सॉरी या टूल स्टील के बनाए जाते हैं, टूल स्टील के बनाए जाते हैं, किसके, टूल स्टील के, याद रखिएगा आपके टूल स्टील के बनाए जाते हैं, ठीक है, टूल स्टील के बनाए जाते हैं क्या चीज़ आपके प्लायर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
सॉकेट और स्क्रू रिंच को प्राय किस नाम से जानते हैं? तो याद रखिएगा सॉकेट और स्क्रू रिंच को हम एलन की भी कहते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा कि सॉकेट और स्क्रू रिंच को हम क्या कहते हैं, एलन की भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ट्वेंटी टू नंबर का, एक सेंटीमीटर कितने इंच के बराबर होता है? तो याद रखिएगा एक सेंटीमीटर में जो है आपका zero point three nine three seven inch होता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, क्योंकि यूनिट और मेजरमेंट ये ऐसे चैप्टर है जहाँ से एग्जाम में बार बार क्वेश्चन पूछता है। तो एक बार एग्जाम देने से पहले इन इस इस टॉपिक जो हो आप अच्छे से तैयार कर लीजिए, अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ताकि कोई भी अगर यूनिट से क्वेश्चन पूछे तो आप उसको एटलीस्ट उसका आंसर सही प्रकार से कर पाएँ, ठीक है। क्योंकि एमसीक्यू क्वेश्चन में ये होता है कि जब आप अगर आपको आंसर पता है तभी आप उसका आंसर कर पाएंगे, नहीं आप सोचते रह जाएंगे तो आपका बस टाइम लॉस होता है और कुछ नहीं, ठीक है। इस पे से आप लोगों को मैं ये सजेस्ट करूँगा कि अच्छे से अच्छी प्रिपरेशन करिए, जितना भी समय बचा है आप लोगों के पास में रिवीजन करिए, ठीक है, प्रैक्टिस करिए अधिक से अधिक, और एग्जाम में केवल उन्हीं क्वेश्चन का आंसर करिए जो पता है। फालतू में समय लगाने से बेहतर है कि आप उस नॉन टेक में अगर आपकी थोड़ी बहुत पकड़ है तो उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए समय दीजिएगा, ठीक है, वो आपके लिए वो प्लस पॉइंट होता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन आपका, माप लेने वाले टूल्स को कितने प्रकार के होते हैं? तो माप लेने वाले टूल की बात करें तो कहीं कहीं बुक में आपको दो प्रकार के मिल जाता है, लेकिन याद रखिएगा ये आपके पांच प्रकार के होते हैं, ठीक है। जैसे कि एक होता है डायरेक्ट रीडिंग और एक इनडायरेक्ट रीडिंग, ठीक है। उसी प्रकार का एक होता है फिक्स और एक होता है एडजस्टेबल, ठीक है, और एक होता है कि जो रीडिंग नहीं लेता है, ठीक है। तो ये आपके पांच प्रकार के होते हैं, फिक्स, एडजस्टेबल, डायरेक्ट रीडिंग लेने वाले इंस्ट्रूमेंट और नॉन इनडायरेक्ट रीडिंग लेने वाले इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। तो ये आपकी पांच प्रकार के कुल होते हैं, आप इसको याद रखिएगा। सॉरी ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन आ गया। ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन आपका, माइक्रोमीटर का एनविल किस धातु से बनाया जाता है? तो याद रखिएगा माइक्रोमीटर का जो एनविल होता है, ठीक है, ये आपके एलॉय स्टील से बनाया जाता है। ये काफ़ी क्वेश्चन पॉपुलर है, एग्जाम में पूछा जाता है बार बार कि माइक्रोमीटर का एनविल किस धातु से बनाया जाता है, तो याद रखिएगा यह एलॉय स्टील से बनाया जाता है, ठीक है। माइक्रोमीटर की बात करें तो आपके जो है आपके अगर ये पूछते पूछा कि आपकी किस धातु से बनाया जाता है माइक्रोमीटर अगर, तो याद रखिएगा ये इनवार स्टील से बनाया जाता है, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ट्वेंटी फाइव नंबर का, गोले ये जब नहीं है ये जाब है, याद रखिएगा। गोले जाब का सेंटर निकालने के लिए किस कैलिपर, कैलिपर का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा गोले जाब का सेंटर निकालना हो या समांतर रेखाएं खींचने के लिए, ठीक है, हम जेनी कैलिपर का प्रयोग करते हैं। तो जेनी कैलिपर इसका राइट आंसर है ट्वेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन का, ठीक है। और जेनी कैलिपर से क्वेश्चन और भी कुछ पूछता है, जैसे कि आपसे इसके अदर नाम पूछ सकता है, तो याद रखिएगा जेनी कैलिपर का अदर नाम ऑडले कैलिपर, हर्माफ्रोडाइट कैलिपर या पॉइंट टू लेग कैलिपर भी इसे हम कहते हैं। तो ये सारे आपके तीन चार नाम होते हैं आपके जेनी कैलिपर के, इन सारे नाम को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी सिक्स नंबर का, नेकिंग तथा ड्राइंग डाउन के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा नेकिंग तथा ड्राइंग डाउन के लिए हम फुलर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। इसमें दो होते हैं, एक टॉप का फुलर होता है, एक बॉटम का फुलर होता है। इन दोनों का प्रयोग करते हैं क्या चीज़, नेकिंग या ड्राइंग डाउन करने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ट्वेंटी सेवन नंबर का, ऑलरेडी हम लोग काफ़ी लेट हो चुके हैं।
ठीक है। फिर भी मैं जो, क्योंकि लेट इस वजह से हो जाता है कि क्योंकि मैं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं उसको छोड़ना नहीं चाहता, ठीक है। भले ही थोड़ी सी एक दो वीडियो, एक दो मिनट का वीडियो एक्स्ट्रा हो जाए, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि अगर इंपॉर्टेंट कोई पॉइंट है तो मैं आप लोगों को बता करके चलूँ, ताकि एग्जाम में जो है आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ना है। भले ही आप ये नोटिस करते हैं कि twenty five sorry fifty question ही हम एक वीडियो में उसका जो है क्वेश्चन जो है रिटर्न की फॉर्म में डिस्कस करते हैं, लेकिन अगर आप अच्छे से वीडियो को कंसंट्रेशन के साथ में देखेंगे, ठीक है, तो अगर कंप्लीट वीडियो देखेंगे तो मोर देन हंड्रेड क्वेश्चन आपके कवर हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट देखा करिए और कंसंट्रेशन के साथ में देखिए करिए। कंसंट्रेशन एक ऐसी चीज़ है जो आपको कैसी भी समस्या हो, किसी भी चीज़ हो, उसको सॉल्व करने में आपके लिए बहुत बड़ी हेल्प करती है। तो कंसंट्रेशन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और ध्यान से सुनिए, सुनी हुई चीज़ें मैं आपको बार बार बता रहा हूँ कि सुनी हुई चीज़ें आपको लंबे समय के लिए याद रहती है, ठीक है। तो ये ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए कि ध्यान लगा के जो भी चीज़ें बताई जाए आपकी वर्बली उसको सुना करिए आप लोग। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट बना रहे हैं उसको आप लोग नोट बना रहे हैं तो उसको नोट करके रखिए। ये भले ही इस एग्जाम में नहीं, लेकिन हो सकता है ये अगले एग्जाम में किसी एग्जाम में आपसे पूछ दे। तो एक बार अगर आपकी प्रिपरेशन हंड्रेड परसेंट हो गई तो आपको फिर एग्जाम क्रैक करने से या किसी भी जॉब, किसी भी जॉब को लेने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, मैं ज़्यादा आपको नहीं बातें बताऊंगा, आप लोग काफ़ी समझदार हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुझे उम्मीद है आप लोग अपने लेवल से भी तैयारी कर रहे होंगे। मैं आप जो भी फिर भी मेरी तरफ से जो कुछ जानकारी है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ट्वेंटी सेवन नंबर का, फेराइट में कितने प्रतिशत कार्बन होता है? तो याद रखिएगा फेराइट में जो है आपका जीरो परसेंट कार्बन होता है, इसमें कोई कार्बन की मात्रा नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ट्वेंटी एट नंबर का, जीरो पॉइंट एट फोर से कम कार्बन वाले स्टील को क्या कहते हैं? तो जिस स्टील में जीरो पॉइंट एट परसेंट से कम कार्बन हो उसे हम हाइपोयूटेक्टॉइड स्टील कहते हैं। क्या, कौन सा स्टील? हाइपोयूटेक्टॉइड स्टील, ठीक है। और हाइपोयूटेक्टॉइड स्टील की बात करें तो ये आपका पाइराइट, ठीक है, और फेराइट का मिश्रण होता है, ये भी याद रखिएगा, हाइपोयूटेक्टॉइड, पाइराइट और फेराइट का मिश्रण होता है। और पाइराइट की बात करें तो जिसे हम यूटेक्टॉइड यूटेक्टॉइड स्टील को ही हम क्या कहते हैं, और पाइराइट कहते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ट्वेंटी नाइन नंबर का, क्विंचिंग मीडिया करे कितने प्रकार का होता है? तो याद रखिएगा क्विंचिंग मीडिया आपके चार प्रकार के होते हैं। क्विंचिंग मीडिया का माध्यम मतलब है कि जो ऐसे ऐसे मीडिया मतलब ऐसे माध्यम जिनके माध्यम ऐसे ऐसे चीज़ जो जिनके माध्यम से हम क्या करते हैं, वर्क जो है टूल को क्या करते हैं, उसको ठंडा करते हैं, ठीक है। तो क्विंचिंग मीडिया आपके चार प्रकार के होते हैं, ये याद रख-, याद रखिएगा। जैसे कि आपका ब्राइन सोल्यूशन हो गया, ऑयल हो गया, ठीक है, पानी हो गया और एयर हो गया। ये आपके चार प्रकार के क्विंचिंग मीडिया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। एक क्वेश्चन इसे पूछता है एग्जाम में कि कौन सा क्विंचिंग मीडिया सबसे तेज गति से टूल को ठंडा करता है? तो याद रखिएगा ब्राइन सोल्यूशन जो है आपका सबसे अधिक तेज गति से टूल को ठंडा करता है, ठीक है। तो ब्राइन सोल्यूशन आपका राइट आंसर हो जाएगा। और सबसे स्लो की बात करें तो आपका हवा हो जाएगा सबसे स्लो।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टी नंबर का, टेम्परिंग में टूल को पुनः कितने तापमान पर गर्म किया जाता है? तो जैसे कि हार्डनिंग और टेम्परिंग, इससे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछता है, जब भी टूल को हार्ड किया जाता है तो उसमें ब्रिटलनेस का गुण बढ़ जाता है और ब्रिटलनेस को दूर करने के लिए हम क्या करते हैं, टेम्परिंग ऑपरेशन करते हैं। तो टेम्परिंग करने के लिए भी क्या करते हैं, टूल को पुनः 400 डिग्री सेल्सियस से तापमान पे, कम तापमान पे उसको गर्म किया जाता है और पुनः उसको क्या कहते हैं, जैसे कि टेम्परिंग आपको बता चुके हैं, जैसे क्विंचिंग मीडिया हो गया आपका, ब्राइन सोल्यूशन हो गया, ऑयल हो गया, ठीक है, पानी हो गया, इनमें हम डुबो करके उसको क्या करते हैं, उसको ठंडा करते हैं टूल को, ठीक है। तो वह जो है आपका टूल जो है आपका काफ़ी हार्ड और टेम्पर हो जाता है इस प्रकार से। तो नेक्स्ट इसके इस ऐसे क्या टेम्परिंग करने से क्या होता है कि टूल और मजबूत हो जाता है, दूसरे प्रकार का टूल को वो काट सकता है, ठीक है। और ये याद रखिएगा माइल्ड स्टील से संबंधित क्वेश्चन पूछता है कि माइल्ड स्टील को किस में ठंडा किया जाता है, तो याद रखिएगा यह ऑयल में ठंडा किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टी नंबर हो गया, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, रिवेटिंग प्लेटों को समीप लाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो सीट मेटल कार्यों में जो है डॉली और क्या कहते हैं रिवेट सेट, इन सब का प्रयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा रिवेटिंग प्लेटों में दो प्लेटों को अगर एक साथ एक साथ मिलाना हो तो हम रिवेट सेट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। वैसे ही एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि फैक्ट्री हेड को सहारा देने के लिए या रिवेट के हेड को सहारा देने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो याद रखिए उसके लिए हम डॉली का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम पूछता है। और दो सीटों को अलाइनमेंट मिलाने के लिए हम ड्रिफ्ट का प्रयोग करते हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इससे सीट मेटल में इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। तो इन सभी क्वेश्चन को आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टी टू नंबर का, स्निप के द्वारा कितनी मोटी सीट मेटल काटी जा सकती है? तो याद रखिएगा स्निप और शियर, इससे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछता है। तो स्निप के द्वारा हम 1.25 मिलीमीटर तक के मोटी सीट को काट सकते हैं, ठीक है। स्निप आपकी बात करें तो आपके दो प्रकार के होते हैं, एक स्ट्रेट स्निप और एक बेंड स्निप, ठीक है। तो कर्व और सीट को काटने के लिए हम बेंड स्निप का प्रयोग करते हैं और नॉर्मली ऐसे हम स्ट्रेट स्निप का प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा स्निप के द्वारा हम one point two five, sorry one point two millimetre तक मोटी सीट को काट सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका thirty number, third sorry thirty three number, खोखले पैनल बनाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा खोखले पैनल बनाने के लिए हम बॉसिंग मैलेट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसको याद रखिएगा। खोखले पैनल बनाना हो तो हमें बॉसिंग मैलेट का प्रयोग करते हैं। मैलेट की बात करें तो यह एक प्रकार का हैमर होता है, यह आपके लकड़ी से बनाया जाता है, ठीक है। मैलेट किससे बनाया जाता है? तो लकड़ी के बनाए जाते हैं। आपसे एग्जाम पूछता है क्वेश्चन कि मैलेट हैमर किस धातु से बनाए जाते हैं, तो याद रखिएगा यह लकड़ी से बनाए जाते हैं, ठीक है। और सॉफ्ट, सॉफ्ट हैमर की बात करें तो ये आपके प्लास्टिक या लेदर से बनाए जाते हैं, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछता है, तो इसको याद रखिएगा। और क्या कहते हैं इसमें एक और क्वेश्चन पूछता है कि क्या क्वेश्चन है आपका, सॉरी नंबर एक नंबर थर्टी थ्री नंबर है क्वेश्चन आपका कि स्ट्रेचिंग के लिए, सॉरी, ठीक है, याद रखिएगा खोखले पैनल बनाने के लिए हम बॉसिंग मैलेट का प्रयोग करते हैं। वैसे ही स्ट्रेचिंग के लिए हम जो है हम इंड क्या कहते हैं उसको, इंड फेस्ट है, ठीक है। स्ट्रेचिंग के लिए हम स्ट्रेचिंग, स्ट्रेचिंग के लिए हम इंड फेस इंड फेस्ड यानी कि कोरनुमा हैम जो है हैमर का प्रयोग करते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछ सकता है, आप इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर नंबर का, गैसकेट सील तथा स्पेसर किस पंच की सहायता से बनाया जाता है? तो याद रखिएगा गैसकेट सील तथा स्पेसर को बनाने के लिए हम हॉलो पंच का प्रयोग करते हैं। वैसे ही लेदर में अगर लेदर हो उनमें भी अगर आपको होल वगैरह करना हो तो वहाँ पे हम हॉलो पंच का प्रयोग करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है आपका thirty five number question, thirty five number question आपका वायर नोच का कोण कितना होता है? तो याद रखिएगा वायर नोच का जो एंगल होता है वो थर्टी डिग्री होता है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको याद रखेंगे। वायर नोच का कोण जो होता है वो आपका थर्टी डिग्री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टी सिक्स नंबर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन कई सारे एग्जाम पूछा गया है। एसिड टैंक को बनाने के लिए किस धातु का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिए रखिएगा इसके लिए हम लेड का प्रयोग करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब मैं वीडियो को ज़्यादा डिटेल नहीं करूँगा, वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है। ठीक है, मैं अब कोशिश कर रहा हूँ कि जल्दी से जल्दी क्वेश्चन आपको वीडियो कंप्लीट किया जाए, फिर भी मैं क्या करूँ, मजबूर हूँ। जो भी क्वेश्चन अगर डिटेल्स में आता है उसका कोई इंपॉर्टेंट पॉइंट तो मैं आपको अपने आप को रोक नहीं पाता, फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको जल्दी से जल्दी जो है वीडियो रिकॉर्ड करके प्रोवाइड की जाए और अधिक से अधिक इसका जो, जो है आपको समय कम से कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चन का रिवीजन कराया जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टी सेवन नंबर है, तांबा, पीतल तथा टिन सीट की सोल्डरिंग के लिए किस फ्लक्स, फ्लक्स का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा फ्लक्स की बात करें तो यह क्या करता है, जो ज्वाइंट होने वाली सतह है उस पर जो अगर, अगर कोई ऑक्साइड वगैरह है, कोई गंदगी है, उसको क्या करता है, उसको साफ करने का काम करता है। ठीक है, और यह क्या करते हैं, ज्वाइंट को जोड़ने में यह मदद करता है। तो यह याद रखिएगा, तांबा हो गया, पीतल हो गया या टिन की सीट को सोल्डरिंग करने के लिए हम जिंक क्लोराइड फ्लक्स का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ब्रास, ब्रॉन्ज, इन सभी के लिए हम क्या करते हैं, और टिन हो गया, इन सभी की सोल्डरिंग करते समय हम फ्लक्स के रूप में जिंक क्लोराइड का प्रयोग करते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका थर्टी एट नंबर का, कास्ट आयरन किस फर्नेस से तैयार किया जाता है? तो याद रखिएगा कास्ट आयरन जो होता है आपका क्यूपोला फर्नेस से, पिग आयरन आपका ब्लास्ट फर्नेस से और राट आयरन जो आपका पुडलिंग फर्नेस से तैयार किया जाता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम पूछे जाते हैं, तो इसको याद रखेंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि फर्नेस के तापमान को मापने के लिए किसका यूज करते हैं? तो याद रखिएगा पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है फर्नेस के तापमान को मापने के लिए। ठीक है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछ सकते हैं, इनको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, स्लिप गेज को और किस नाम से जानते हैं? तो याद रखिएगा स्लिप गेज को हम मार्किंग ब्लॉक या जॉनसन गेज भी कहते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। स्लिप गेज को हम क्या कहते हैं, जॉनसन गेज या मार्किंग ब्लॉक भी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टीन नंबर का, किसी स्लॉट, स्टेप तथा रिसेस की गहराई को चेक करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा इसके लिए हम डेप्थ गेज का प्रयोग करते हैं। किसी स्लॉट, स्टेप या रिसेस की गहराई को चेक करना हो तो हम डेप्थ गेज का प्रयोग करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्टी फोर्टी वन नंबर का, साइन बार का साइज लेते हैं। तो याद रखिएगा जो साइन बार होते हैं ये एंगल मापने का कार्य करते हैं। ठीक है, और इसका जो साइज लिया जाता है दो रोलरों के सेंटर के जो बीच की दूरी होती है उसे इसका साइज लिया जाता है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम पूछ सकता है। और साइन बार के मटेरियल से संबंधित क्वेश्चन एग्जाम पूछता है, तो याद रखिएगा साइन बार जो है आपका अगर पूछे एग्जाम में कि किस धातु से बनाया जाता है तो याद रखिएगा साइन बार जो है स्टेबलाइज्ड क्रोमियम स्टील से बनाया जाता है। ठीक है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछ सकता है।
और साइन बार किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये साइन थीटा के आधार पर कार्य करता है। तो ये भी काफ़ी पॉपुलर क्वेश्चन है, इन सभी क्वेश्चन का जो है आंसर आपको आना आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी टू नंबर का, सर्क्लिप का दूसरा नाम क्या है? तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप इसको याद रखिएगा। सर्क्लिप को हम रिटेनिंग रिंग भी कहते हैं। क्या कहते हैं? रिटेनिंग रिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्टी थ्री नंबर का, हेक्सा मशीन में किस नट का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा हेक्सा मशीन मशीन हो या हैंड वाइस हो, इनमें हम विंग नट का प्रयोग करते हैं। या लाइट, ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि जहाँ पे असेंबली में बार बार नट जो है कंपोनेंट को खोलना हो या बंद करना हो, ठीक है, तो वहाँ पे हम किस नट का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा वहाँ पे हम विंग नट का प्रयोग ही करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्टी फोर नंबर का, साइकिल के कैरियर में किस स्प्रिंग का प्रयोग करते हैं? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। साइकिल के कैरियर में जो हम हेलिकल टार्सन स्प्रिंग स्प्रिंग का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका forty five number, forty five number question है, काटर को कहाँ फिट किया जाता है? तो काटर को याद रखिएगा ये अक्ष के समकोण में इसको फिट करते हैं। काटर की बात करें तो एक प्रकार का टेम्परेरी फास्टनर है, ठीक है, तो ये भी याद रखेंगे। क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं कि काटर किस प्रकार का फास्टनर है, तो याद रखिएगा यह टेम्परेरी फास्टनर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स नंबर का, विंग नट को खोलने व टाइट करने के लिए किस स्पैनर का प्रयोग करते हैं? तो याद रखिएगा विंग रिंग नट, सॉरी ये विंग नट नहीं है, रिंग है, रिंग, याद रखिएगा आर I N G, ठीक है, क्योंकि मुझे प्रोनाउंसिएशन करने में थोड़ा सा ये गलती गलती होगी, हम सोचे विंग नट है लेकिन ये है आपका रिंग नट। तो याद रखिए रिंग नट को खोलने व टाइट करने के लिए हम सी स्पैनर का प्रयोग करते हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्टी सेवन नंबर का, वुडरफ की का आकार कैसा होता है? तो ये भी क्वेश्चन कई सारे एग्जाम पूछा गया है, उम्मीद है आपको इसका आंसर पता होगा कि वुडरफ की का आकार कैसा होता है। तो वृत्त के वृत्तखंड के आकार का होता है, ठीक है, यानी कि सेमी सर्कुलर होता है, अर्धवृत्तखंड के आकार का होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फोर्टी एट नंबर है, स्क्रैच और रिज को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा स्क्रैच और रिज को हम फ्लॉ कहते हैं, ठीक है। ये सरफेस आपकी जो क्या कहते हैं उसमें सरफेस में से क्वेश्चन है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका फोर्टी नाइन नंबर का, जब की सरफेस पर जिस दिशा में फिनिशिंग की जाती है उसे हम क्या कहते हैं? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे कि जब की सरफेस पर जिस दिशा में फिनिशिंग की जाती है उसे हम ले कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका और आज की इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है फिफ्टी नंबर, कह कि चीजल के किस भाग को हार्ड व टेम्पर नहीं किया जाता है? तो याद रखिएगा चीजल का जो हेड होता है, ठीक है, उसे हम हार्ड और टेम्पर नहीं करते हैं। और याद रखिएगा जो अगर क्या होता है आपका चीजल का हेड जो मशरूम हेड हो जाता है तो उसे हम ग्राइंडिंग करके पुनः उसको प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ऑलरेडी मैं चीज़ों से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको बता चुका हूँ, तो मुझे नहीं लगता कि पुनः आपको रिवीजन करने की जो है रिपीट करने की ज़रूरत है। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, सबसे पहले आपको वीडियो लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि हमारे जो भी वीडियो है उसका अपडेट आपको मिलता रहे। और मैं आप लोगों के साथ में छः जनवरी जनवरी तक आप लोगों के साथ में रहूँगा, जितनी भी हो सकता है इन दिनों में जितना मेरे पास समय मिलता है उन सारे समय में जो है अच्छे से अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन करके आप लोगों के साथ पहुँचाना मेरा कर्तव्य है। तो इतना सारा प्यार देने के लिए उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो क्लास देखने के लिए भी एक बहुत बहुत आप लोगों का धन्यवाद। इसी प्रकार का सपोर्ट बनाए रखें और विश्वास करिए, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हमारे चैनल पे मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि ऑलरेडी एक हमने सीरीज चलाई थी डीआरडीओ के लिए, जिसका नाम है सौ दिन के सिलेक्शन वाली क्लास। उस सीरीज में हमने मोर देन एट्टी वीडियो को कंप्लीट कर दिया है और सारी वीडियो जो हैं आपके और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उन सारी वीडियोज़ में हमने निमी के जो है क्वेश्चंस को डिस्कशन किया है। इसके साथ ही फिटर ट्रेड के अलग अलग एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सारे क्वेश्चंस का भी डिस्कशन आपको उस वीडियो में मिल जाएगा। तो अगर आपको समय मिल रहा है तो प्लीज़ एक बार उन सारी वीडियो को देख करके जरूर जाइएगा, डेफिनेटली उसका जो बेनिफिट है आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। ठीक है, और मैं ज़्यादा बातें ना करूँगा क्योंकि वीडियो आपकी काफ़ी लंबी हो गई है। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।